हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मेघा और मैं आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूं। आज मैं mix dal बनाने जा रही थी बच्चों के लिए, तो मैंने सोचा इसकी रेसिपी मैं आपके साथ भी शेयर करती हूं। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूं कि मैं कैसे बनाती हूं।
मैंने यहाँ पे कुछ दालें ली हुई हैं, जिसमें ये मूंग की छिलके वाली दाल है और उसके बाद में मैंने जो है उड़द की धुली हुई दाल ली है और उसमें अरहर की दाल है और उसके बाद में खड़े मसूर की दाल है और उसके बाद में मैंने इन सब दालों को मिक्स कर लिया है अच्छे से और उसके बाद में मैंने इनको अच्छे से 2 से 3 बार धो लिया है और आप भी धो लीजिए। धोने के बाद में मैंने इनको अच्छे से कुकर, वो कुकर में डाल दिया है। कुकर में डालने के बाद में हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं, जैसे आपके बाबू को दाल पसंद हो। उसके बाद नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद में थोड़ा सा धनिया डालूंगी और थोड़ा सा धनिया डालने के बाद में जो है थोड़ी सी बिल्कुल ज़रा सी मैं मिर्ची डालूंगी। इससे बाबू को थोड़ा बहुत तीखा भी खाने की आदत पड़ेगी और थोड़ी सी हल्दी ज़रूर डालेंगे। और उसके बाद मैं कुकर को बंद कर दूंगी और बंद करने के बाद मैं इसको गैस पे चढ़ा दूंगी और उसके बाद हम 2 से 3 सीटी आने का वेट करेंगे। देखिए 3 से 4 सीटी आ चुकी हैं और मैंने गैस को बंद कर दिया है। मैं कुकर को खोलूंगी और उसके बाद में हम जो है दाल को चेक कर लेते हैं चमचे से चला के। तो मैं इसको दाल को जो है चेक कर लूँगी। देखिए ये दाल मेरी बिल्कुल बन चुकी है और अगर आप चाहें तो इसको जो है हाथों से भी चेक कर सकते हैं। देखिए मैं हाथ से भी चेक कर लूँगी और ये दाल बिल्कुल गल गई है। उसके बाद में मैं जो है चमचा रखूँगी और ये देखिए ये घी है। मैं आपको एक बात कहूँगी कि आप कृपया घी जो है बच्चों को घर का बना या बना हुआ ही दें, यही बच्चों को बहुत फ़ायदा करता है, बाहर का घी ना दें। और उसके बाद में मैं च-, घी को गर्म होने दूंगी और उ-, घी कृपया बच्चों के लिए घर पर ही बनाएं। इसके लिए मैं आपके साथ एक video ज़रूर शेयर करूंगी कि मैं कैसे बनाती हूँ बच्चों के लिए घर पर घी, और बहुत ही जल्द। देखिए फिर मैं उसके बाद में जीरा डाल दूंगी। जीरा डालने के बाद मैंने थोड़ी सी हींग डाल दी और सर्दी का मौसम है इसलिए मैं बच्चों के लिए थोड़ा सा लहसुन भी डालती हूँ और सर्दियों में बच्चों को लहसुन ज़रूर दें, इससे बच्चों को सर्दी खांसी नहीं होती है और बच्चों की बॉडी जो है गर्म रहती है। अगर थोड़ी बहुत होती भी है तो वो इससे चली जाती है। उसके बाद में देखिए मेरा सा-, तड़का बिल्कुल रेडी है। मैं इसको दाल में मिला दूंगी। दाल में मिलाने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब मैं दाल को जो है चलाकर परस लूंगी। मेरा बाबू ऐसी ही दाल पसंद करता है। अगर आपका बाबू थोड़ी सी गाढ़ी दाल पसंद करता हो तो आप उसके लिए गाढ़ी बना दीजिए। अगर वो पतली खाता है तो आप उस थोड़ा सा पानी और बढ़ा दीजिए अपने बाबू के अकॉर्डिंग। इस दाल को बनाने से ये फ़ायदा रहता है कि बच्चों को जो दाल नहीं पसंद होती वो भी खा लेते हैं, तो इसलिए आप ज़रूर इसको ट्राई करिए। मेरे बाबू को मूंग की दाल नहीं पसंद थी, लेकिन मैं मिक्स करके बनाती हूँ, वो बड़े ही मन से खाता है। तो देखिए फ्रेंड्स ये मेरी दाल बिल्कुल रेडी हो गई। तो आप
अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके बाबू को ये कैसी लगी है। Thank you friend, मिलते हैं अगली video के साथ।